रमशकार जनसत्य नियूज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सुनेना सिंग महामारी कोरोना वाइरस के खिलाफ देश इस वक्त एक महा जंग लड़ रहा है देश में 21 दिनों तक लॉकडाउन है वहीं लॉकडाउन के नौवे दिन प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने एक बार फिर देश को संबोधित किया प्यम मोधी ने देशवासियों से अपिल करते हुए कहा कि 5 एप्रेल रात 9 बजे 9 मिनट के लिए लोग अपने घरों की लाइट बंद करके अपने घरों की बालकनी में दिये जलाएं मोंबत्ती जलाएं या फिर अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट जलाएं क्योंकि कोरोना के अंधेरे को प्रकाश की ताकत से ही हराय जा सकता है इसके लिए प्यम मोधी ने लोगों से रविवार को रात 9 बजे 9 मिनट तक दिया जलाने की अपील की है इसका मकसद एक जुटता का संदेश देना है इस दौरान प्यम मोधी ने और क्या कुछ कहा आए सुनते हैं इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंधकार को चुनोती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें 130 करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है 130 करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल को रभीवार को रात नव बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नौ मिनिट के लिए मुम्बत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लेश्लाइट जलाएं मैं फिर कहूंगा मुम्बत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लेश्लाइट पांच एप्रिल को रात को नव बजे नव मिनिट तक जरूर जलाएं और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे, चारों तरब जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा, तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा, जिसमें एक ही मक्सद से हम सब लड़ रहे हैं, ये उजागर होगा, उस प्रकाश में, उस रोष्णी में, उस उजाले में, हम अपने मन में ये संकल्प करें, कि हम अकेले नहीं है, हम अकेले नहीं है, कोई भी अकेला नहीं है, एक सो तीस करोड देश्वासी, एकी संकल्प के साथ क्रत संकल्प है, इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है, रास्तों में, गलियों में या महलों में नहीं जाना है, अपने घर के दरवाजे, बालकनी से ही इसे कर रहा है, सोशल डिस्टन्सिंग, सोशल डिस्टन्सिंग की लक्षवन देखा को कभी भी लांगना नहीं है, सोशल डिस्टन्सिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है, कोरोना की चेन तोड़ने का यही राम बाण इलाज है के बढ़ होत्री हुई है जिसके बाद पॉजिटीव लोगों की संख्या 2500 के पार चली गई है वही कोरोना वाइरस को लेकर केंदिरे स्वास्थे मंतरी डॉक्टर हर्ष वर्धन ने कहा कि आज सभी डॉक्टर्स के उपर देश को गर्व है और सब जानते हैं कि आज हम किन परिस्थितियों से काम कर रहे हैं जो बीमारी आंधी की तरहे लोगों को अपनी चपेट में ले सकती थी उसको रोकने के लिए आप सब ने इस्थिती को कंट्रोल किया है उधर दिल्ली में बुद्वार को कोरोना वाइरस के 141 मामले आए दिल्ली में कोरोना वाइरस मरीजों की संख्या 293 हो गई है जिसमें 139 मामले तबल्गी जमात के हैं देश में लॉकडाउन के नियमों का पालन कराने के लिए तमाम राज्ये की सरकारे गंभीर हो गई है लोकडाउन का लोग सही से पालन करे इसके लिए जगे जगे पुलिस फोर्स मौजूद है हाला कि कई जगहों पर पुलिस और डॉक्टर्स की टीम के साथ लोगों के हमले और बत्तमीजी की खबरे भी आई हैं जिसके बाद अब उत्तर प्रदेश सरकार ने आदेश जारी किये हैं कि लोकडाउन के दोरान राज्ये में कहीं भी पुलिस कर्मियों पर हमला करने वालों के खिलाफ एनसे के तहट कड़ी कारवाई की जाएगी हाला कि इस से पहले स्वास्थे कर्मियों पर हमला करने वालों पर मध्य प्रिदेश सरकार ने भी बड़ी कारवाई की सरकार ने सभी आरोपियों पर रासुका लगाई है क्योंकि इन दोर में बुद्वार को टाटपटी बाखल इलाके में जाज के लिए गई स्वास्थे कर्मियों के टीम पर लोगों ने जम कर पत्राव किया था जिसमें महिलाएं भी शामिल थी इसको लेकर चार व्यक्तियों के खिलाफ राष्ट्य सुरक्षा दिनियम 1980 के तहट सक्त कारवाई की गई है वहीं आपको ग्राफिक्स के जरिये बताते हैं कि आखिर NSA कानून है क्या क्या है NSA NSA देश की सुरक्षा के लिए सरकार को अधिक ताकत देने वाला कानून है NSA के जरिये केंद्र और राज्य सरकारे किसी भी संग्दिक्द को हिरासत में ले सकती है सरकार को ऐसा लगता है कि कोई शक्स देश की सुरक्षा निश्चित करने वाले काम से रोक रहा है या रोक सकता है तो उसे हिरासत में लिया जा सकता है NSA कानून का प्रयोग जिलादीकारी पुलिस आयुक्त कर सकते है यदि सरकार को लगता है कि कोई व्यक्ति कानून विवस्था को सही तरीके से चलाने में उसके सामने बाधा खड़ी कर रहा है तो उसे हिरासत में लेने का आदेश दे सकती है NSA के तहट किसी भी संग्दिक्त व्यक्ति को बिना किसी आरोब के 12 महिने तक जेल में रखा जा सकता है राज्य सरकारों को केवल ये सूचित करने की जरूरत होती है कि NSA के तहट एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया है NSA के तहट हिरासत में लिये गये व्यक्ति को उसके खिलाफ आरोब तै किये बिना 10 दिनों के लिए रखा जा सकता है हिरासत में लिया गया व्यक्ती हाई कोर्ट के सलाकार बोर्ट के सामने अपील कर सकता है लेकिन उसे मुकतमे के दौरान वकील की अनुमती नहीं होती कोरोना को लेकर चीन और अमेरिका में वाक्यू छिड़ गया है एक तरव जहां अमेरिका चीन को वाइरस फैलाने के लिए दोशी मान रहा है वही भारत में भी कोरोना वाइरस को फैलाने के लिए चीन को दोशी ठहराने की मांग अब तेजी से उठने लगी है क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि चीन कोरोना बीमारी फैला कर भारती अर्थवेवस्था को नुकसान पहुचा रहा है और नुकसान को पूरा करने के लिए भारत को चीन से 500 बिलियन डॉलर का हरजाना वसूलना चाहिए इतना ही नहीं चीन को इसके लिए इंटरनेशनल कोर्ट आफ जस्टिस में भी ले जाना चाहिए ये सुझाव अंतराश्टिय न्याइक मामलों के जानकारों ने प्रदानमंत्री को चिठ्थी लिखकर भेजा है अब देखना होगा कि किया पी एम मोदी चीन के खिलाफ इंटरनेशनल कोर्ट आफ जस्टिस में जाएंगे देश के लिए मिसाइल और हतियार बनाने वाली DRDO ने कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए खास PPE सूट तयार किया है DRDO ने ये सूट पैराशूट बनाने वाले मेटीरियल से तयार किया है DRDO के महाने देशक के मताबिक कोरोना वाइरस जिस तरह से देश में फैल रहा है ऐसे में आने वाले समय में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए परसनल प्रोटेक्टिव एक्क्यूपमेंट यानि सूट की डिमांड बढने वाली है ऐसे में DRDO के आगरा की ADRDE Lab ने दिल्ली के Institute of Nuclear Medicine and Light Sciences Center के साथ मिलकर ये प्रोटेक्टिव सूट तयार किया है जानकारी के मुताबिक महाराष्ट के कुसुंगड की एक प्राइवेट फैक्टरी को इस तरह के सूट बनाने का कॉन्ट्रेक्ट दिया गया है ये कमपनी अगले एक हफ़ते तक इस तरह के करीब 10,000 PPE सूट बना कर तयार करेगी और सरकार को महिया कराएगी एक दूसरी प्राइवेट कमपनी भी चिन्नित की गई है जो इस तरह के 5,000 सूट बनाएगी इस संकट की घड़ी में DRDO की अलग- hostage लड़ने में मदद कर रही है देश में chemical biological हत्यारों से लडने की तकनीक भी DRDO ही तयार करती है ऐसे में DRDO की तकनीक काफी मदद कार साबित हो सकती है हाल के दिनों में DRDO ने देश के लिए 50,000 से ज्यादा寂जर तयार किये है 10,000 N99 मास्क बनाए हैं और 30,000 वेंटिलेटर बनाने में भी मदद कर रही है वहीं अमेरिकी राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प एक बार फिर कोरोना वाइरस टेस्ट में नेगेटिव पाए गए हैं वाइट हाउस की प्रेस सचीव स्टेफनी ग्रिशम ने इस बात की जानकारी थी इससे पहले भी ट्रम्प अपना कोरोना वाइरस का टेस्ट करा चुके हैं जिसमें वो नेगेटिव पाए गए थे बता दे कि पिछले महीने के मध्य में अमेरिकी राश्टपती ने दो कोरोना पॉजिटिव लोगों के संपर्क में आने के बाद टेस्ट कराया था जिसके बाद उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी वाइट हाउस ने पिछले महीने कहा था कि वो ट्रम और उपराश्ट पती माइक पैंस के संपर्क में आने वाले लोगों के तापमान की जाज शुरू करेगा वही दूसरी तरफ कोरोना वाइरस की देशत के बीच जहां बजार सुस्त पड़े हैं वही एक राहत की खबर सामने आई है दिली NCR में CNG और PNG के दामों में कटोती की गई है अब नई और घटी होई कीमते आज से लागू कर दी गई है ग्रेटर नौइडा गाजियबाद में CNG में 3.60 पैसे प्रतिकिलो की कमी के बाद अब नई कीमत 47.75 पैसे प्रतिकिलो हो गई है हर्याना के गुरू गुराम में CNG की नई कीमत के तहट अब आपको 54.15 पैसे प्रतिकिलो खर्च करने होंगी दिल्ली में CNG के दाम 1.55 पैसे की कटाथी की गई है जिसके बाद 28.55 पैसे चुकाने होंगे इसके लावा नौइडा ग्रेटर नौइडा गाजियबाद में CNG के दामों में 1.65 पैसे की कमी की गई है नई कीमते आज से लागू हो जाएंगी वही केंदर शासित परदेश जम्मू कशमीर के सोपोर में पूलिस और सैना को बड़ी सफलता मिली है जम्मू कशमीर पूलिस और सैना ने सोपोर में लशकर-े-तैवय के दो मददगारों को गिरफतार किया है साथ ही दोनों के पास से हतियार और गोला बारूद भी बरामत किया है पकड़े गए आतंकियों के मददकारों से पुलिस पूश्टाच कर रही है आपको बता दें कि उत्री कश्मीर के सोपोर शहर में आज सुरक्षा बलो को सूचना मिली थी कि इलाके में आतंकियों के दो मददकार मौजूद है सुचना के आधार पर पुलिस और सेना की सयुक्त टीम ने अभिहान शुरू किया जिसके बाद नूरबाग इलाके से आतंकियों के दोनों मददकारों को पकड़ने में सोपोर पुलिस 22RR और CRPF की 189 बैटैलियन को सफलता मिली SSP सोपोर जाविद इकपाल ने बताया कि पकड़े गए दोनों मददकार लशकर के सक्रिय आतंकियों को रसद मोहिया करा रहे थे जिसके कबजे से गोला और बारूद भी बरामत किया गया है फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही हमारे और जादा से जादा वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें नमस्कार